we welcome you to the divine connection divine connection याने आलोकिक संपर्थ में आपका स्वागत है ये प्रोग्राम तो हमेशा परमेश्वर के साथ में जुडने के बारे में कहता है और खासकर इस क्रिस्मस के समय में ये शुमसी का जन्म पूरे संसार में याद किया जाता है अगर आप पिछले प्रोग्राम को स्मरंड करें तो आप जानेंगे कि हम चर्चा कर रहे हैं कि इशु इस संसार में क्या करने के लिए आए थे और हम आपको बता रहे हैं कि कैसे आप इशु के संपर्ख में आ सकते हैं जो कि परमेश्वर हैं जो कि स्रिष्टी करता परमेश्वर हैं देखिए इस क्रिस्मस के समय में लोगों की जो मनुदश्या है वो बदल जाते हैं बहुत से मसी लोग हैं जिनने इस समय बहुत जादा प्रोचसान मिलते हैं लेकिन फिर भी जब लोग इस पर्व के मूड में आते हैं तो सच में बहुत खुश होते हैं येश्व मसी केवल क्रिश्चिन लोगों के लिए नहीं जन में हैं बाइबल से पश्ट रूप में बताते हैं कि येश्व सारी मानो जाती के लिए जन में इस तरह से पढ़ते हैं मैं उसको देखूंगा तो सही परंतु अभी नहीं मैं उसको निहारूंगा तो सही परंतु समीप होके नहीं याकूब में से एक तारा उदै होगा और इस्राइल में से एक राजदंड उठेगा जो मुआब की सीमाओं को चूर कर देगा और सब दंगा करने वालों को गिरा देगा ये तो बिलाम भवश्वक्ता के शब्द हैं जिसे राजा बालाक ने इस्राइली लोगों को श्राब देनी के लिए बुलाया था तब उसने ये कहा वो कहता है याकूब में से एक तारा उदय होगा और इस्राइल में से एक राजदंड उठेगा इस तरह वो बताता है यहां तारा दर्शाता है कि भविश्य में क्या होने वाला है यानि याकूब में से एक तारा उदय होगा वो तो यहां पर दाओद और दाओद के पुत्र यीश मसी के बारे में बता रहा था यहां पर तारा जो है उसके तुलना यीश मसी के साथ में की गई है यह जो तारा है यह असली तारा नहीं लेकिन इसके तुलना यीश मसी के साथ में की गई है वही तो इस संसार के सारे मनुष्यों में सबसे विख्यात है शाद इस संसार में बहुत विख्यात लोग जिये होंगे उन्हें अच्छे से याद भी किया जाता है उन्होंने जो कुछ भी हासिल किया उन कामों के लिए लेकिन जहां तक की ईशू की बात आती है वो किसी एक खास देश के लिए नहीं आए लेकिन ईशू का जो देश था तो वो पूरी मानुजाती के लिए था यहां पर जो यह तारा है यह तो एक व्यक्ती को दर्शाता है कुछ लोगों के नाम के सामने स्टार्स के रूप में नाम होते हैं मैं ऐसे लोगों के सम्हू को जानता हूं जिनके सरनेम के रूप में उन्होंने स्टार नाम रखा है उनमें से एक का नाम है होम स्टार और दूसरा नाम है साइडिंग स्टार एक और नाम है फुले स्टार लोग अपने बच्चों का नाम इस तरह से रखते हैं इस अपेक्षा के साथ में की भविश्य में वो बहुत बड़े स्टार बन जाएंगे साधर न रूप में हम दुसरे शब्दों में कह सकते हैं कि वो चाहते हैं कि उनके बच्चे बहुत ही विख्यात हो जाएं हम ऐसे मनुष्य के बारे में चर्चा कर रहे हैं जिसने इस हद तक काम किया कि पूरा इतिहास उसे स्मरण करता है अब तक के इतिहास में और आने वाले इतिहास में भी उसे स्मरण किया जाएगा वो इतने महान है और कई बार इसे स्मरण करने के लिए हम अपने घर में तारे लटकाते हैं या कोई एक तारा लटकाते हैं हम यह सब कुछ क्यों करते हैं? यह इसलिए क्योंकि जब रभुईश मसी का जन्म हुआ तो सच में आसमान में एक तारा प्रगट हुआ मतिरचि सुसमाचार में हम यह कहानी पढ़ते हैं मतिरचि सुसमाचार अध्याय दो वचन एक से बारह हमें हम इन पूरे वचनों को तो नहीं पढ़ेंगे लेकिन यहाँ पर सारांश में आपको बताता हूं यह वचन का भाग इशु के जन्म के बारे में बताता और जब वो जन्में तो पूर्वो में एक तारा प्रगट हुआ और उस समय राजा हेरोदेश यरुशले में राज्य कर रहा था वहाँ बुद्धिमान लोग थे जिन्हें मजूसी कहते हैं उन्होंने जाना इस स्टारे को देख करके एक राजा जन्मा है और वो उसके उपासना करने के लिए आए और वो अपनी यात्रा शुरू करके हरोदेश की जगह पर पहुँचते हैं राजा के बारे में पूछने के लिए राजमेल में आना ये तो सामाने सी बाती तो वो आकर पूछने लगे कि यहूदियों के राजा यीशु जिनका जन्म हुआ है वो कहां पर हैं हमने पूर्व में उसके तारे को देखा है हम उसकी आरादना करने के लिए आए हैं ये वचन तो बहुत ही अधुत है ये वचन कहता है कि हेरोदेश के साथ साथ सभी लोग उस समय परिशान हो गए और हम सच में नहीं जानते कि वो क्यों परिशान हो गए क्योंकि एक और राजा का जन्म हुआ है इसलिए हेरोदेश परिशान था और तुरंत ही राजा हेरोदेश ने सभी बुधिमान और शास्त्री और फरिसियों को अपने महल में बुलाया और कहां कि यहुदियों के राजा का जन्म कहां पर होगा इसे तुम धूंडो और मुझे जल्दी से बताओ उसने याज को और शास्त्रीयों को बुलाया और उन्होने देखा और बताया कि बतलहेम में उसका जन्म होगा तो हरुदेश ने मजूसियों को गुप्त में बुलाया और उनसे कहां कि तुम जाओ और उसकी आरादना करो फिर आकर मुझे बताओ ताकि मैं भी जाकर उसकी आरादना कर सको इस तरह से कहां कि मैं भी जाकर यहुदा के राजा की आरादना कर सकूँ ऐसे उसने उन मजूसियों से कहा तो ये मजूसी राजमहल से निकल कर बतलहेम की और अपनी यात्रा शुरू करते हैं और जब वो राजमहल से बाहर आए तो उन्होंने फिर से उस तारे को देखा और वो खुश हो गया क्योंकि वो तो उन्हें उस जगह पर ले जा रहा था जहां पर मुबालक था उस जगह पर वो उन्हें लेकर गया जहां पर येशु को रखा गया था और जब वो वहां पर पहुँचे तो उन्होंने येशु की आराधना की उन्होंने अपने ख़जाने खोले और येशु मसी के सामने बहुत से उपहार रखे सोना मुर और लोभान के वहां पर भेंट वस्तुएं उन्होंने उसे चढ़ाई थी उन्होंने येशु के सामने उपहार चढ़ाए फिर उसके बाद स्वर्दूत ने उन्हें स्वपन में जेतावनी दी की वो हेरोदेस के पास वापस न जाए उन्हें दूसरे मार्क से चले जाने के लिए कहा गया ये सच में कितनी अद्भुत ऐसी कहानी है ये एक असली कहानी है और हम बाइबल से इसके उधारन देख सकते हैं इस वचन के भाग से कुछ दिल्चस्प बातों को हमें नोट करना चाहिए जब ये मजूसी हरुदेश के राजमहल में पहुंचे तो उन्होंने कहा कि हमने उसका तारा दिखा इस तरह से हरुदेश से कहा जब मैं इसे पढ़ रहा था इस पर मनन कर रहा था तो मेरे मन में कुछ विचार उखे सबसे पहले पर मिश्वर ने तारी बनाए और इसलिए यह उसके तारी है इस तरह से हम कह सकते हैं कि यह सारी तारी पर मिश्वर की हैं यह उदा इसारी वश्वर ने ज कर दो रूची ने विफाक लगाच अषापण कर बेंपनेद के लिए च्कुट को वाराम। आँ वा जेए इस वाराम वाराम। गर निए लाच डेए लाच तो गवर जवेद टे ले ले उवेदा लेज़ाट ताराऊ, वे ताराम। प्रमेश्वर ने कहा दिन को रात से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में जोतियां हो और वे चिन हो और नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो और वे जोतियां आकाश के अंदर में पृत्वी पर प्रकाश देने वाली भी ठहरे और वैसा ही हो गया तब परमेश् परमेश्वरने तारंगन की रचना की जब परमेश्वरने तारे बनाय तो उसने हर में एक तारे को अपने उद्यक्ष के साथ बनायाोर उसने रिएक तारे का अपना अलग नाम रखा Bible says very clearly that each star is known by God Bible's पश्टरीती से बताती है कि परमेश्वर हर एक तारे का नाम जानते है and he knows the number of stars परमेश्वर तारों की संख्या जानते है in the book of Psalms 147 verse 4 भजन सेता 147 भजन चार ये कहता है it is interesting to read like this He determines the number of stars and calls them each by name ये दिल्चस्प ये कहता है वो तारों को गिनता और उनमें से एक एक का नाम रखता है we cannot count stars हम तारों को गिन नहीं सकते हैं when God called Abraham one of the things he said is look at the stars if you can count it then you can count your descendants परमेश्वर ने अबरहाम को बुलाया और कहा कि तारों को गिन अगर तो गिन सकता है तो तो अपने वंश को भी गिन पाईगा इसका आर्थ ये है कि आप तारों को गिन नहीं सकते हैं ये तो अगनित तारे हैं and he says here in Psalm 147 he determines the number of stars and calls them each by name भजन सेता 147 में यहां पर ये कहता है कि उसने हरी एक तारी को गिना है और वो उनका नाम लेकर उन्हें बुलाता है further way if you go down in 1st Corinthians 15 verses 40 to 41 New Testament section 1st Corinthians an epistle written by Apostle Paul in the 15th chapter 40 to 41 he says there are also heavenly bodies and there are also earthly bodies but the splendor of the heavenly bodies is one kind and the splendor of the earthly bodies is another the Sun has one kind of splendor the moon has another and the stars another and star differs from star in splendor नहा कुरंथियों 15 वच्चन चालीस कहता है स्वर्गीय देहन और पार्थीवल्थ देहन परन्तु क्या ये अद्भुत नहीं है कि वो हर एक तारे को जानते हैं उसका नाम उसे पता है याने उसने हर तारे का अलग-अलग नाम रखा है उसे अलग-अलग तेज दिया है हर तारे का नाम परमिश्वर को पता है प्यारे दोस्तों क्रिस्मस का ये तारा केवल घर में ऐसा लटका हुआ ना हो हमारे लिए परमिश्वर का उदेश यही है कि हम इस संसार में उसके तारे के जैसे चमकते चले जाएं आज वो आपको यही क्रिस्मस का संदेश देना चाहते हैं फिलिपियो अध्याय दो बचन 15 और 16 में प्रेट पाल उस फिलिपियो की कलीश्या को यही लिखता है फिलिपियो अध्याय दो वचन 15 यहां पर हम पढ़ते हैं ताकि तुम निर्दोश और भोले होकर तेढ़े और हटीले लोगों के बीच पर मेश्वर के निश्कलंग संतान बने रहो जिनके बीच में तुम जीवन का वचन लिये हुए जगत में जलते दीपकों के समान एक अनवाद कहता है तारों के समान दिखाई देते हो यानि तुम जगत में तारों के समान दिखाई देते हो एसा यह वचन हमें यहां पर बताता है उसने हमें बुलाया कि हम इस संसार में तारों के जैसे चमकते चले जाएं क्रिसमस का तारा जो मजूसियों के सामने प्रगट हुआ था मैं उसके बारे में बताना चाहता हूं कि आज हमारे जीवन पर वो कैसे असर डालता है मत्ती दो-दो कहता है यहुदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहा है क्योंकि हमने पूर्व में उसका तारा देखा है और उसको प्रणाम करने आई है जब यह तारा उन मजुस्यों ने देखा वो तारा तो तेजों में था चमकीला था उन्होंने जाना की राजा जन्मा है मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमसे अपेक्षा की जाती है कि हम प्रभू के लिए तारों के जैसे चमकते चले जाएं in the book of Matthew in the new testament section 5th chapter we read like this 14th verse onwards you are the light of the world a city on a hill cannot be hidden neither do people light a lamp and put it under a ball instead they put it on its stand and it gives light to everyone in the house in the same way let your light shine before men that they may see your good deeds and praise your father in heaven मती 5.14 से आगे तुम जगत की जोती हो जो नगर पहाड पर बसा हुआ है वो छिप नहीं सकता और लोग दिया जला कर पैमाने के नीचे नहीं परंतु दीवट पर रखते हैं तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुँचता है उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुश्यों के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देख कर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करे इस तरह ये वचन हमें बताता है इसके पीछे का विचार ये है कि जो तारा आप में है उसका प्रकाश फैलते चली जाए और लोगों को उसे देखना चाहिए यहना आठ बारा में ईशु मसी ने यहां पर इस तरह से दावा किया कि वही जगत की जोती है यहना आठ बारे में कहा कि मैं ही जगत की जोती हूं और बाइबल के विदवान कहते हैं कि यह एक विशेष्टा है जो इशु ने अपने बारे में कही थी और यही विशेष्टा विश्वासियों में भी पाई जाती है क्योंकि आप जानते हैं कि बाइबल में बहुत से मैं हूं ऐसे वाक्य कहे गए हैं उन सारे वाक्यों को देखे येशो ने कहा कि मैं जगत की जोती हूँ और वो कहते है कि तुम भी जगत की जोती हो तारों के रूप में हमारी जो बुलाहत है वो यही है कि हम तारे के जैसे प्रकाश्मान हो हम कैसे प्रकाश्मान हो सकते हैं घीवित वचन को थामे रहने के द्वारा हम प्रकाशित हो सकते हैं पालूस यही तो कहता है फिलिप्योव दो में जैसे हमने पढ़ाए वो कहता है कि उस जोती को उस प्रकाश को थामे रह जोंकि परमेशवर का वचन है बाइबल कहती परमेश्वर जोती है पहला यहना एक पांच कहता है जो समाचार हमने सुना है और तुम्हें सुनाते वो यह है कि परमेश्वर जोती है और उसमें कुछ भी अंधकार नहीं दूसरा कुरंथियों 4-6 और 7 कहता है इसलिए कि परमेश्वर ही है जिसने का हंदकार में से जोती चमके और वही हमारे रिदे में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की जोती इश्वमसी के चहरे से प्रकाश्मान हो परंतु हमारे पास वो धन मिट्टी के बरतनों में रखा है कि वो असीम सामर्थ हमारी और से नहीं वरन परमेश्वर की और से ठहरे तो हम यह जानते हैं कि हमें प्रकाश्मान होना है और इस संसार में हमें प्रकाश्मान होना है स्वर्ग में तो निश्ची हम प्रकाश्मान होना है स्वर्ग में तो निश्ची परमेश्वर की जोती होगी और हम तो वहाँ पर हमेशा उसकी जोती में रहेंगे स्वर्ग में कोई अंधकार नहीं है केवल यहीं पर अंधकार है और इसलिए हमें प्रकाश्मान होना है lead the people like the star of Bethlehem led the Magi to Christ उर इसी तरह से हमें लोगों को भी मसी येश्यो के पास में आने में अगवाई करनी है जैसे बितलेहम की तारे ने उन मजुसियों की मसी के पास आने में उनकी अगवाई की थी वैसे हमें भी करनी हैं When you read Matthew chapter 2 verse 9 we read in that verse After they had heard the king, they went on their way and the star they had seen in the east went ahead of him until it stopped over the place where the child was. मत्ती दोनों कहता है वे राजा की बात सुन कर चले गए और जो तारा उन्होंने पुर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगह के ऊपर पहुँचकर ठहर गया. कुछ भी हो हमें दूसरे लोगों को येशु की और दर्शाना है अपनी और आकरशित नहीं करना है लेकिन येशु की और लेकर आना है और परमेश्वर ने हमें यही भूमी का दी है जब यहना ने येशु के पहले अपनी सेवगाई शुरू की तो उसकी बहुत सी परिक्षा हुई कि वो अपने लिए महिमा ले ले कि वो उसके द्वारा खुद की महिमा करे उस समय बहुत से लोग यहना के पास मदद मांगने आते थे यहना यहां पर येशु के बारे में इस तरह से कहता है देखो ये परमेश्वर का मेमना है और यहां पर इस बाचीत में हम देखते हैं कि यहना के जो चेले थे उन्हें वो प्रोचाहित करता है कि तुम येशु के पीछे चलो इस तरह उन्हें प्रोचाहित करता है यहना एक सैंथीस कहता है तब वे दोनों चेले उसकी ये सुनकर येशु के पीछे हो लिये येशु के पीछे चलने लगे तो यहना अपने चेलों को येशु की और दर्शा रहा था दिखा रहा था और आज हमें बिलकुल इसी तरह से सेवकाई करनी चाहिए अंत में मैं आपको एक महतुपूर्ण बात बताना चाहता हूं कि बतलहम के तारह के जैसे हमें दूसरों को खुश करने वाला वेक्टी होना चाहिए क्योंकि बाइबल स्पष्ट रीती से कहती है जब मजूसी हरुदेश के महल से बहार आए तो उन्होंने उस तारह को फिर से देखा और वो आनंद से भर गये और वो बहुत खुश हो गये अगर आप तारह हैं तो आपसे अपेक्शा की जाती ही कि आप दूसरों को खुश रखें खास करके इस क्रिस्मस के समय में येशु मसीर संसार में क्या करने के लिए आये हैं ये बताने के द्वारा आपको दूसरों के जीवन में आनंद लाना है कि आप ऐसे तारह बनना चाहते हैं येशु आपको ऐसा बना सकते हैं वो चाहते हैं कि आप तेजों में हो जाएं वो चाहते हैं कि आप दूसरों की अगवाई करें, वो चाहते हैं कि आप दूसरों को खुश कर दें, और जब आप ऐसा करेंगे तो निश्चे ही क्रिस्मस का उदेश आपके जीवन में पूरा होगा, येश्वमस से इस पृत्वी पर आए और वो क्रूस पर मरे और तीसरे दिन वो जी उठे कि हमें उद्धार दे उसका यही तो देश्य था, अगर आप उस पर विश्बास करते हैं तो आपने उस देश्य को पूरा किया है जिसके लिए प्रभु येश्व इस पृत्वी पर आए थे, पर मेश्वर आज आपको और आपके परिवार को बहतायच से आशीश दे, प्रभु आपके टूरा आपके अचोटट नंबर